जब चुनाव नजदीक आता है, भारत पाकिस्तान जिन्ना, ये कौन लाके आता है? आपने देखा होगा जब इनके मुद्दे गौण हो जाते हैं, जानते हैं कि जनता के बीच में लाने की अब इनकी हैसियत नहीं है। जब दस मार्च को रिजल्ट आएगा, मैं दोबारा आपके चैनल में बैठूंगा, तो निश्चित तौर पे ये देखिए उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी सरकार बनने जा रही है और माननीय अखिलेश यादव जी मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं।
मेरे साथ समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता प्रोफेसर भुवन जोशी भास्कर जी यहाँ मौजूद है। मैं उनसे समझूंगा सर, जिस तरह से युवाओं से मैं भी बात कर रहा था, युवा साथी बिल्कुल बेरोजगारी का मुद्दा, तमाम मुद्दों पर कहीं ना कहीं प्रखर अपनी बात रख रहे थे। आपको नहीं लग रहा सर जिस तरह से लगातार आरोप लग रहे हैं समाजवादी पार्टी के ऊपर, मैंने अभी एक आरोप देखा कि कुछ समय पहले कह रहे हैं कि तो हिंदू मुस्लिम वाली जो बात कहीं ना कहीं जिन्ना के बाद, पाकिस्तान के बाद, इन मुद्दों पर फिर से समाजवादी पार्टी घुमा देती है, क्या क्या कहते हैं आप?
देखिए आज जिस तरह की भाषा आपने देखा होगा माननीय योगी जी ने कहा है कि मैं मई ले आता हूँ या शिमला बना दूंगा, या इस तरह की भाषा एक संवैधानिक पद पर वर्तमान में है। क्या भारत के संविधान में ये लिखा है कि संवैधानिक पद पर बैठा व्यक्ति, गरिमामय पद पर बैठा व्यक्ति इस तरह की बातें करेगा? इससे क्या संदेश जाता है? उत्तर प्रदेश की क्या छवि जा रही है पूरे देश में, ये भी सोचने लायक विषय है। इसके साथ कहूँगा कि आप देखेंगे जब जब चुनाव नज़दीक आता है, भारत पाकिस्तान जिन्ना, ये कौन लाके आता है? आपने देखा होगा जब इनके मुद्दे गौण हो जाते हैं, ये जानते हैं कि जनता के बीच में लाने की अब इनकी हैसियत नहीं है। कल मैं बागपत में था, माननीय अखिलेश यादव जी का वहाँ आगमन था, मैं बागपत में रहा कल। वहाँ पर जो जनसैलाब मैंने देखा, जनसैलाब वहाँ पर देखा कि ये चुनाव जो है चुनाव नहीं रह गया है, चुनाव जनता ने अपने हाथ में ले लिया है। रात को आप ग्यारह बारह बजे तक देखा था आम जनता जो सड़कों पर थी, ऐसा जनसैलाब मैंने देखा। तो ये निश्चित तौर पर ये हार चुकी है, भारतीय जनता पार्टी का पतन निश्चित हो गया है। और आप मानेंगे कि जब दस मार्च को रिजल्ट आएगा, मैं दोबारा आपके चैनल में बैठूंगा, तो निश्चित तौर पे ये देखिए उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी सरकार बनने जा रही है और माननीय अखिलेश यादव जी मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं।
समाजवादी पार्टी पे लगातार मैं अभी आरोप का ही सर आपसे जिक्र कर रहा हूँ क्योंकि आप कई लंबे समय से जुड़े हुए हैं, तमाम मुद्दों को बारीकी से देख रहे हैं। एस सी जो समुदाय है चंद्रशेखर के आसपास जो भटक रहा था, क्योंकि mayawati से लगातार चंद्रशेखर की बात चल रही थी, तो वो कहीं ना कहीं बात बैठी नहीं। जब अखिलेश यादव पे आता है तो वो कहीं ना कहीं उस गुहाट में रह जाते हैं। अखिलेश जब चंद्रशेखर बाहर आते हैं वो कहते हैं मेरे साथ ठगी हुई। आप उसे किस प्रकार देख रहे हैं, क्योंकि बहुजन समाज तो छटक रहा है ना?
देखिए, उस समय तक गठबंधन अपना स्वरूप ले चुका था, लेकिन माननीय अखिलेश यादव जी ने अपने सहयोगी दलों से भी कहा, उनको ऑफर दी गई, सीटें दी गई, लेकिन वो उसमें संतोषजनक जवाब नहीं दे पाए, संतोष नहीं कर पाए। तो ये उनका विषय है। हम लोगों ने तो उनको सम्मान देने की कोशिश करी, लेकिन वो सम्मान लेना नहीं चाहते थे, हमारे गठबंधन का हिस्सा नहीं बनना, ये तो उनका विषय है, उनकी पार्टी का विषय है।
तो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि देश विदेश से जुड़ी खबरें आप मिस ना करें, क्योंकि कोरोना काल में दो गज दूरी, मास्क है जरूरी। नमस्कार।